इंडियन एयरफोर्स बहुत जल्दी एक बोल्ड स्टेप लेने जा रहा है, जो एक Strategic चेंज है, जिसके तहत Indian air force European made Meteor missile acquire करने जा रहा है। हमें इंडिया में बनी हुई मिसाइल ना खरीदकर यूरोपियन मिसाइल पे रिलायंस क्यों क्रिएट करनी पड़ रही है, उसका रीजन है Astra beyond visual range missile mark three missile के प्रोडक्शन में थोड़ा सा ग्लिच आ गया है, थोड़ा सा डिले आ गया है, जिस वजह से हमें अपनी आज की जरूरत पूरी करने के लिए यूरोपियन मेड Meteor Missile लेनी पड़ रही है because of this delay. आइए जानते हैं ये क्या इशू है। मेरा नाम है वसु कटारा, ये मेरा सोशल मीडिया है, टेलीग्राम ग्रुप जो कि वसु कटारा study iq है और इंस्टाग्राम जो कि वसु डॉट कटारा है, जिसपे आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। तो इंडियन एयरफोर्स अब Meteor Missile खरीदेगा। Meteor Missile का फायदा ये रहेगा कि ये हमारे इंडियन फाइटर एयरक्राफ्ट की टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी किसी भी डॉग फाइट के अंदर जब एयर टू एयर कॉम्बैट चल रहा है, सामने से किसी एयरक्राफ्ट ने आपके ऊपर हमला किया या आप किसी एयरक्राफ्ट पे हमला करना चाहते हो, तो उन कैपेबिलिटीज को और बेटर बनाएगा, जिनको हम कहते हैं कॉम्बैट कैपेबिलिटीज। कॉम्बैट कैपेबिलिटीज को बेहतर बनाने के लिए ये लाया जा रहा है। अब इंडिया के पास अपनी खुद की अस्त्र मिसाइल है, जिनकी तीन जनरेशंस मार्क वन, मार्क टू और मार्क थ्री हमारी करंटली प्लान्ड है। मार्क वन के साथ तो हमारे एयरक्राफ्ट, हमारे फ्लीट पहले से जुड़ रहे हैं और मार्क टू का भी प्रोडक्शन आने वाले दो साल में बहुत जल्दी बढ़ने वाला है, इंक्रीज होने वाला है, पर मार्क थ्री में प्रोडक्शन डिले हो रहा है, जिस वजह से हमें निर्भरता अपनी शिफ्ट करनी पड़ रही है Meteor Missile, जिसकी आप अभी फोटो देख सकते हैं। इस मिसाइल की खासियत है, ये एक अलग technology के ऊपर आधारित है, एक solid duct fuel ducted ram jet technology पे आधारित है। ये technology खास इसलिए है, पहली बात तो इंडिया भी इस technology को अपने अलग-अलग वेपन्स में लाने की कोशिश कर रहा है, हमारे सरफेस टू एयर मिसाइल्स के अंदर या हमारे पिनाका मिसाइल के अंदर इसको लाने की कोशिश कर रहा है। अब खासियत ये समझ लो कि जब भी आपकी मिसाइल बहुत हाई स्पीड पे है, जिसको हम कहते हैं सुपरसोनिक स्पीड, तो दूर क्षेत्रों में जाकर, दूर एरियाज में जाकर, वेरी लॉन्ग रेंज एरियाज में जाकर आप अटैक कर सकते हो और अपने दुश्मन को नष्ट कर सकते हो। अब यहां पर आपको ऑक्सीडाइजर कैरी करने की जरूरत नहीं है, मतलब आपके मिसाइल के अंदर जो फ्यूल है वो फ्यूल जलेगा कैसे? एटमॉस्फेयर की ऑक्सीजन को लेकर। जी हाँ, ये खास बात है और यही technology आपको मिल जा रही है, जिसको हम कहते हैं solid fuel ducted ram jet technology in these Meteor missiles. अब आपका सवाल आएगा, सर ये Meteor Missile कहाँ की है? मैंने बताया अभी आपको, यूरोप की है और छह यूरोप के नेशंस इनका पहले से इस्तेमाल करते हैं, जिसमें यूनाइटेड किंगडम हो गया, जर्मनी हो गया, इटली हो गया, स्पेन हो गया, फ्रांस हो गया, स्वीडन हो गए। These are the six countries who are already using this technology. और अब इंडिया भी मेकशिफ्ट अरेंजमेंट के बेसिस पर, मतलब टेम्पररी बेसिस पर इसका इस्तेमाल करेगा। अब इसकी खासियत देख लीजिए, it has the capability of striking different types of target simultaneously in any weather form. किसी भी तरीके का मौसम हो, ये जाकर आपके दुश्मनों को नष्ट कर देगा हवा में। आप चाहे तो मिसाइल पे टारगेट कर सकते हो, एट द सेम टाइम किसी और एयरक्राफ्ट पे भी टारगेट कर सकते हो, मतलब अलग-अलग दुश्मनों को हवा में उड़ा सकते हो। मैं अगर बहुत क्लियर वर्ड्स में बोलूं तो ये जो मिसाइल है, it is active radar guided beyond visual range air to air missile. Beyond visual range जो आपके विजिबल कैपेसिटी के भी आगे है, Air-to-air missile मतलब हवा में ही जाकर आपके दुश्मनों को, आपके जो भी एनिमी एयरक्राफ्ट है उनको नष्ट कर सकता है। और इसकी खासियत यह है कि ये रेडार से गाइड हो रहा है। अगर मान लीजिए आपने किसी फाइटर एयरक्राफ्ट पे हमला किया तो फाइटर एयरक्राफ्ट तो मैनूवर करके कहीं और चला जाएगा, वो मैनूवर करके आगे पीछे जा सकता है, उसके पीछे पड़कर उसको हवा में नष्ट करने की कैपेबिलिटी इसके अंदर है। इसकी अगर आप देखेंगे लेंथ एंड डायमीटर वगैरह तो किसी काम की नहीं है। हाँ, कॉम्बैट रेंज कितनी है, 200 किलोमीटर की कॉम्बैट रेंज है, जो कि इंडियन मेड वेपन से थोड़ी ज्यादा है। बल्कि ये मार्क 4 मतलब साउंड की स्पीड से भी 4 गुना ज्यादा स्पीड पर ये फायर की जा सकती है। बेस्ट चीज जो इसका है, it has large no escape zone. अब आप पूछेंगे ये सर नो एस्केप जोन होता क्या है? नो एस्केप जोन मतलब आपका वो एरिया, आपके जो रेंज में आता है एरिया, जिसमें आप जाकर किसी भी दुश्मन एयरक्राफ्ट को डैमेज कर सकते हो, खत्म कर सकते हो, नष्ट कर सकते हो। इसमें as I said solid fuel ducted है तो सॉलिड फ्यूल होगा। देखो लिक्विड फ्यूल भी हो सकता है, सॉलिड फ्यूल भी हो सकता है। तो इसमें सॉलिड फ्यूल कैपेसिटी है जिसको बर्न किया जाता है एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन से। अब भाई आप मिट्टी का तेल लाते हो, उसको जलाओगे तभी तो वो आपको, अ, एनर्जी देगा, तब तो आप उसको यूज कर सकते हो। तो इसको भी तो जलाना पड़ेगा, similar to other kind of fuel. उसको बर्न करने के लिए एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन का इस्तेमाल किया जाता है। खास तौर पे हम इसको इसीलिए ले रहे हैं क्योंकि ये बहुत हाई स्पीड पर हमें कॉम्बैट कैपेबिलिटीज प्रोवाइड करता है, जो कि एयरक्राफ्ट्स के लिए थोड़ा मुश्किल काम होता है, but it actually provides us with the same technology. तो इंडियन एयरफोर्स ने ये Strategic डिसीजन लिया है, बहुत जल्दी एक्विजिशन शुरू हो जाएगा इनका, और अल्टीमेटली ये हमारे देश की एयरक्राफ्ट कैपेबिलिटीज को, फाइटिंग कैपेबिलिटीज को और बेटर कर देंगे। प्रॉब्लम्स हैं कुछ, सोल्यूशन उनके बात करेंगे, पर प्रॉब्लम्स हैं कुछ। प्रॉब्लम ये है कि आप इसको इन-, इंडिया के एयरक्राफ्ट के साथ इंस्टॉल करना चाहते हो, ठीक है ना। प्रॉब्लम ये हो रही है कि तेजस और सुखोई एयरक्राफ्ट जो इंडिया में है उनके साथ ये एम्बेड नहीं हो सकता, उनमें ये इंस्टॉल नहीं हो सकता। एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम इस प्रकार है कि ये बनाया गया है रशियन और इजरायली फायर कंट्रोल रेडार्स के साथ ही जुड़ने के लिए। मतलब ये रेडार के साथ जुड़कर, रेडार के साथ कनेक्ट होकर फायर की जाती है ना मिसाइल, अब इंडियन रेडार्स के साथ ये कनेक्ट होती नहीं है, ये सिर्फ रशियन और इजराइल के फायर कंट्रोल रेडार्स के साथ ही कनेक्ट होती हैं। तो मतलब इनका इंटीग्रेशन इंडियन मेड एयरक्राफ्ट के साथ नहीं हो सकता। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है, ऐसा इस मिसाइल के, Meteor missile के क्रिएटर कंपनी MBDA के द्वारा कहा गया है। But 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 when there is a problem we have to find a solution also. Solution क्या निकाला है हमने कि ये हमारे लिए मिसाइल बहुत ज्यादा जरूरी है because of the significant no escape zone technology, जो फाइटर एयरक्राफ्ट के द्वारा अटैक करके अपने दुश्मन के कितने भी रेडियस को कवर करता है और उनको हवा में ही डैमेज करता है, सब्सटैंशियल डैमेज क्रिएट करता है। उनके लिए सोल्यूशन ये निकाला है कि पहले तो Sukhoi M K I, Su thirty M K I aircraft, उनमें रशिया का ओल्ड रेडार सिस्टम था, उसको हटाया जा रहा है। उसके अंदर Indian made, domestically developed, Indian developed Virupaksha active electronically scanned array radar system लगाया जा रहा है। यह है आपका विरूपाक्षा AESA radar और ये सुखोई MKI सु थर्टी के अंदर इसको अपग्रेड किया जा रहा है। पहली प्रॉब्लम खत्म, सुखोई में इंटीग्रेशन नहीं हो पा रहा था, वो प्रॉब्लम खत्म। अब दूसरी प्रॉब्लम जो थी तेजस के अंदर, तेजस का भी हम सोल्यूशन देखते हैं। पहले मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं, सुपर थर्टी नाम का एक इनिशिएटिव चल रहा है। नहीं नहीं नहीं, ये वो आईआईटी वाला इनिशिएटिव नहीं है। सुपर थर्टी है HAL के द्वारा एक अपग्रेडेशन का इनिशिएटिव कि एग्जिस्टिंग एयरक्राफ्ट को अपडे-, अपग्रेड करके, अपडेट करके उनकी फाइटिंग कैपेबिलिटी और बेहतर करनी है ताकि दुनिया में किसी भी खतरे को, किसी भी थ्रेट को न्यूट्रलाइज कर सके। उस सुपर थर्टी इनिशिएटिव के तहत हम विरूपाक्षा रेडार सिस्टम इसमें कनेक्ट कर रहे हैं। आपको लगेगा ये तो एक एडिशनल इंफॉर्मेशन है, जी हाँ, ये भी न्यूज में थी इसलिए मैंने आपको बता दिया। तो इस अपग्रेडेशन फैसिलिटी के आने के बाद सुखोई थर्टी एम के आई के साथ Meteor missile कनेक्ट हो पाएगा और air to air defence capability को बेहतर कर देगा। But what about the Tejas mark one aircraft? Well, we have a solution. Tejas mark one aircraft के अंदर भी उत्तम AESA जो रेडार है हमारा वो लगाया जाएगा, जो LRDE के द्वारा डेवलप किया गया है, इंडिया की डिफेंस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा डेवलप किया गया है। इस रेडार सिस्टम की खासियत यह है कि ये कंप्लीट कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा और सीमलेस इंटीग्रेशन है, मतलब मिसाइल का और रेडार का आपस में बहुत ही ज्यादा कंपैटिबिलिटी वाला एक जोड़ा बन जाएगा, जिससे मिसाइल और रेडार साथ में स्मूथ तरीके से फंक्शन कर सकेंगे। तो तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट के अंदर हम इसे जोड़ देंगे। बट सर, हमारे पास सिर्फ सुखोई और तेजस ही थोड़ी ना है, हमारे पास तो राफेल जो फ्रेंच एयरक्राफ्ट हमने खरीदे थे डसॉल्ट ऑर्गेनाइजेशन के, वो भी है। वेल, इंडियन एयरफोर्स अभी फिलहाल 250 Meteor missile पहले से ही खरीद चुका है, जो कि एग्जिस्टिंग 36 राफेल एयरक्राफ्ट के फ्लीट को कनेक्ट करके दे रहा है। बट सर क्या ये काफी है? Is it complete? नहीं। अभी एयर सुपीरियॉरिटी को बढ़ावा देने के लिए हमें राफेल की फ्लीट को भी एक्सपैंड करना होगा। राफेल तो बहुत लिमिटेड है ना, हमारे पास 100 150 फाइटर एयरक्राफ्ट जो राफेल वाली कैपेबिलिटी वाले होंगे तभी जाकर इंडिया की कॉम्बैट कैपेबिलिटी और एडवांस हो पाएगी। इसीलिए तेजस मार्क वन है उनको कंपैटिबल बनाया है, इसीलिए सुखोई को कंपैटिबल बनाया है, ताकि ये रेडार सिस्टम इंडिया की फाइटिंग कैपेबिलिटी को और बेहतर कर सके। बट अब आगे के लिए इंडियन एयरफोर्स कोशिश कर रहा है जो existing Sukhoi mark one squadron है उनको Astra mark one beyond visual range air to air missile they. Mark one की बात कर रहा हूं जो हमारे पास करेंटली प्रोडक्शन में है। मार्क टू वाली नेक्स्ट जनरेशन वाली उसकी प्रोडक्शन की कैपेसिटी हमें आने वाले दो साल में बढ़ती हुई दिखेंगी, आने वाले दो साल में वो प्रोडक्शन में जा सकता है। और mark three, well we can't give a date exactly कि कब से उनका प्रोडक्शन पूरी तरह इंडिया में शुरू हो जाएगा, बट एक बार वो भी शुरू हो जाता है तो इंडियन एयरफोर्स की कॉम्बैट कैपेबिलिटी और ज्यादा बेहतर हो जाएगी और किसी भी तरीके के खतरे से हम लड़ने के लिए तैयार रहेंगे। आशा करता हूं आपको ये टॉपिक समझ आया होगा। We have to improve the capability of air force, जिसके लिए ये मेजर लिया जा रहा है। कहावत है ना, desperate time desperate measures, so this is one of the desperate measures which the Indian air force is taking. शुक्रिया इस सेशन को देखने के लिए, आशा करता हूं आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो। प्लीज सेशन को लाइक कर दीजिएगा, ये मेरी सोशल मीडिया आईडी है। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, studyiq ias आपके लिए यूपीएससी के बेस्ट कोर्सेज लेकर आया है फॉर 2024, 25, 26, जो कि आपकी लैंग्वेज में प्योर इंग्लिश, प्योर हिंदी या बाइलिंगुअल फॉर्मेट में अवेलेबल होंगे। इसके लिए आप जाइए हमारी वेबसाइट पे या मोबाइल ऐप पे, अब तो एंड्रॉइड आईओएस दोनों पे अवेलेबल है। बैच पे जाके बाय नाउ पे क्लिक करना है, कोर्स की आपको फीस दिखेगी। अब जितनी फीस दिख रही है उतना पे करने की जरूरत नहीं है। इसमें आपको live classes, recorded lectures, prelims and mains की टेस्ट सीरीज, इसमें आपको daily answer writing practice program, a lot of things you will get. 2024 का सिल्वर 18 महीने का बैच 24,000 का है, 2025 का 27,000 का, 27,000 का ढाई साल का बैच, और 2026, 27 वालों के लिए साढ़े तीन साल का बैच 30,000 का है। Take advantage, please use the VASULIVE admission discount code to get my guidance. Thank you, शुक्रिया सेशन को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।